तो हे गाइस, अगर आप भी phonepe account बनाना चाहते हैं, मोबाइल को ही बैंक बनाना चाहते हैं, पैसे कहीं भी कभी भी भेज सकते हैं बिना किसी चार्ज के, बिल से लेकर के आप मोबाइल रिचार्ज, शॉपिंग सब कुछ कर सकते हैं अपने एंड्रॉयड फ़ोन से। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि phonepe account कैसे बनाते हैं और उस पर बैंक अकाउंट कैसे ऐड करते हैं। तो इसके लिए आपको जाना है प्ले स्टोर पर, ये एप्लीकेशन मिल जाएगा प्ले स्टोर पर, वहाँ आपको जाकर सर्च करना है phonepe. phonepe एप्लीकेशन आपको कर लेना है अपने मोबाइल पर इंस्टॉल। इंस्टॉल करने के बाद आपको उस पर करना है ओपन। ओपन करने के बाद मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से इस पर अकाउंट बनाते हैं। तो इसे कर लेंगे हम ओपन। जैसे ही आप इसे ओपन करेंगे तब आपके सामने आप देख सकते हैं कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। यहाँ पर वो मोबाइल नंबर एंटर करना है जो आपके बैंक अकाउंट से लिंक हो, वही मोबाइल नंबर आपको यहाँ पर डालना है। वो डालने के बाद आपको ऑप्शन मिलता है प्रोसेस का, तो नीचे आप उस पर क्लिक कर देंगे। ध्यान रहे वही मोबाइल नंबर डालना है जो आपके बैंक अकाउंट में लिंक हो। प्रोसेस पर क्लिक करेंगे। प्रोसेस पर क्लिक करने के बाद आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी भेजी जाएगी, तो ओटीपी को यहाँ पर फिल कर देंगे। यहाँ पर कुछ परमिशन मांग सकता है तो अलाउ पर क्लिक कर देंगे। अलाउ पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं process to log in, process जारी है। इसके बाद आप के मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी भेजी जाएगी। ध्यान रहे मोबाइल पर बैलेंस होना ज़रूरी है, तभी आपके मोबाइल नंबर पर ओटीपी जाएगी। अब यहाँ पर ओटीपी मेरे मोबाइल नंबर पर आएगी, तो मैं यहाँ पर छः अंक की ओटीपी डिजिट करूँगा, एंटर करूँगा, तो यह देखिए मेरी ओटीपी डल चुकी है। इसके बाद आगे नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे, तब आपके सामने आगे का पेज ओपन होगा। फिर आप थोड़ा देर वेट कर लेंगे। यहाँ पर लोडिंग your phonepe account, यहाँ पर आप देखिए यहाँ पर phonepe account तो क्रिएट हो चुका है और यहाँ पर phonepe एप्लीकेशन यहाँ पर आपका ओपन हो चुका है। यहाँ पर आपको कुछ परमिशन मांगेगा तो इसे अलाउ पर क्लिक कर देंगे और इसको अनुमति दे देंगे। इसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर आपका अकाउंट जो है वो क्रिएट हो चुका है। इसके बाद ऑप्शन मिलता है यहाँ पर add bank account. Add bank account पर आप क्लिक करके यहाँ से बैंक ऐड कर सकते हैं। यहाँ से आप लोकेशन सेट कर सकते हैं, तो यूज करंट लोकेशन यहाँ पर मैं कर देता हूँ। इसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन आपको मिल जाते हैं अपनी प्रोफाइल सेट करने के। यहाँ से आप बैंक अकाउंट ऐड करने के बाद यहाँ पर देखिए मेरा लोकेशन यहाँ पर सर्च हो रहा है और यहाँ पर मेरे गांव का नाम डल चुका है। इसके बाद ऐड बैंक अकाउंट पर क्लिक करेंगे। फिर जिस भी बैंक का आपका खाता है, जिस भी बैंक में, यहाँ से आप वो बैंक का नाम सर्च कर लेंगे। यहाँ पर आप देखिए बहुत सारे बैंक शो हो रहे हैं, स्टेट बैंक है ना, H D F C bank, bank of Baroda. तो यहाँ जो भी आपके बैंक में खाता हो वो बैंक सेलेक्ट कर लीजिए। इसके बाद अपना मोबाइल नंबर वहाँ जो एंटर किए हैं, जैसे कि मैं यहाँ कोई भी कर लेता हूँ, सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया, इस पर मेरा खाता खुला हुआ है, तो इस पर क्लिक करेंगे। जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पर सिम सेलेक्ट करने के लिए बोल रहा है कि कौन सी सिम का नंबर आपके बैंक अकाउंट में ऐड है, लिंक है। तो यहाँ पर प्रोसेस और आपके मोबाइल नंबर पर एक मैसेज आएगा बैंक की तरफ से और यहाँ आपका बैंक अकाउंट ऐड हो जाएगा। फिर उससे आप पैसा विड्रॉ भी कर सकते हैं, यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ प्रोफाइल सेट करने के लिए आता है, तो यहाँ से आप कोई भी प्रोफाइल सेट कर सकते हैं। यहाँ पर नाम, यहाँ से आप अपना पर्सनल डिटेल्स डाल सकते हैं। यहाँ से आप अपना गैलरी से कोई भी फ़ोटो सेलेक्ट कर सकते हैं phonepe account पर। तो इस तरीके से यहाँ पर अपलोड पर क्लिक कर देंगे तो यहाँ आपकी फ़ोटो प्रोफाइल सेट हो जाएगी। पेन के आइकन पर क्लिक करके आप अपना नाम चेंज कर सकते हैं और यहाँ से आप अमाउंट यानी कि आपके अमाउंट, एंटर अमाउंट यहाँ पर डाल देंगे और यहाँ से कुछ भी किसी को भी ट्रांसफ़र कर सकते हैं और वापस ला सकते हैं। तो इस तरीके से अकाउंट बनाते हैं। मैं आपको अगली वीडियो में बताऊंगा कि किस तरीके से रिचार्ज करते हैं, बिल पे करते हैं। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।